हेलो एवरीवन, देखिए आज इस वीडियो में समझते हैं किस तरह हम लोग swapping कर सकते हैं। अगर मान लीजिए मेरे पास ए में टेन है, बी में ट्वेंटी है, किस तरह फ़ंक्शन बनाएँगे कि मेरा ए में ट्वेंटी हो जाए और बी में मेरा टेन हो जाए, इसको हम लोग swapping कहते हैं। तो इसके लिए समझते हैं, देखिए पहले हम लोग मेमोरी के लेवल समझते हैं। मेरा अगर आप यहाँ पर int A equal to ten बनाते हैं और यहाँ पर int B equal to twenty बनाते हैं, इसका कहने का मतलब क्या हुआ, अगर मेरा यहाँ मेमोरी है, यहाँ पर एक क्रिएट होगा ए, यहाँ पर होगा बी, यहाँ पर टेन, यहाँ पर ट्वेंटी। थोड़ी देर के लिए मान लेते हैं मेरा मेमोरी एड्रेस इसका दो सौ, दो सौ है और इसका दो सौ चार है, इतना तक क्लियर है। दो लाइन लिखे, ये दो लाइन लिखे, तो इससे ये क्रिएट हो गया। अब हम लोग क्या करेंगे, एक फंक्शन बनाएँगे swap का। अब देखिए हम दो लाइन लिखते हैं, इसको समझिए, swap एक होगा A comma B swap M percent A M percent B. ये दोनों लाइन लिखने का क्या मतलब, दोनों लाइन में क्या अंतर है, इसको हम लोग कॉल बाय वैल्यू कहते हैं और इसको कॉल बाय रेफरेंस कहते हैं। ये दोनों में अंतर देखिए क्या होता है। जब आप ये लिखते हैं तो यहाँ पर पास होगा टेन, यहाँ पर ट्वेंटी पास होगा। जब इसको पास करेंगे तो यहाँ पर दो सौ, दो सौ चार पास होगा। ये आपको एड्रेस देता है कि जाइए आप इस एड्रेस पर जो होगा ले लीजिएगा। ये आपको वहाँ एड्रेस का वैल्यू देता है, उस, उस एड्रेस पे क्या मिलेगा आपको ये बताएगा, ये सीधे आपको एड्रेस से पहुँचाएगा। ये दोनों का मतलब यही होता है। अगर आप मेन फंक्शन में, अगर मान लीजिए अगर मेरे पास ये एक फंक्शन है तो इस फंक्शन में कुछ भी चेंज करिएगा तो वेरिएबल में चेंजेस नहीं होगा, क्योंकि मेन फंक्शन के बाहर चला गया। हमको क्या करना है कि जो फंक्शन में आउटपुट दे, चाहे जो भी कुछ चेंजेज हो, हमको मेन फंक्शन में रिफ्लेक्ट होना चाहिए। इसलिए हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पर एड्रेस पास करेंगे। एड्रेस जो पास करेंगे हम लोग, इसका जो इसमें इस फंक्शन के अंदर कुछ भी होगा वो मेन फंक्शन में रिफ्लेक्ट हो जाएगा। अब इसको डिफरेंशियल लिखते हैं, जो swap है इसका डिफरेंशियल लिखते हैं यहाँ पे swap. अब देखिए ये मेरा एड्रेस जा रहा है, इसको स्टोर करने के लिए पॉइंटर चाहिए हमको, तो यहाँ पर int star P int star Q आप ये लिखें तो यहाँ पर क्या होगा, ये यहाँ पर आएगा, ये यहाँ पर आएगा, मतलब कि यहाँ पर पास होगा मेरा 200, यहाँ पर मेमोरी है ए का, तो यहाँ पर पास हो जाएगा 200, ये 210। इतना तक समझ में आ रहा है। अब इसके अंदर चलते हैं। इसके अंदर आने के बाद यहाँ पे एक हम लोग एक वेरिएबल लेंगे टेम्प, टेम्प ले लिए। अब टेम्प में क्या स्टोर करेंगे, ये सिंपल वेरिएबल है। टेम्प में स्टोर करेंगे हम लोग, यहाँ पे स्टार लगाएं डे रेफरेंस के लिए। मान लीजिए मेरे पास ये एड्रेस आया था, एड्रेस पर वैल्यू लेने के लिए हमको डी रेफरेंस करना पड़ेगा एड्रेस, इसलिए स्टार लगाएं और यहाँ पर क्यू लिखेंगे हम लोग। तो इससे क्या होगा ना, मेरा टेम्प में मेरा क्यू का क्यू क्या है, मेरा 204 है, एड्रेस है, डी रेफरेंस कर दिया, मतलब उस एड्रेस पे कौन सा वैल्यू है, तो यहाँ मेरा 20 हो गया। इतना तक क्लियर है। अब क्या करेंगे हम लोग, क्या करेंगे यहाँ पे क्यू में, अब यहाँ पर पी, ये लाइन लिखने का मतलब क्या है, डी रेफरेंस किया मतलब इस ये डब्बे के ये डब्बे के बारे में बात कर रहा है, ये जो डब्बा है इसमें क्या करें, असाइनमेंट ऑपरेटर लगा हुआ है, यहाँ पर पी है, पी मेरा क्या है 200, 200 एड्रेस है, इसको डी रेफरेंस किया, डी रेफरेंस किया तो इसको 10 मिल गया। तो यहाँ पे ये जो लाइन लिखा हुआ है ना, ये आपका हो गया है 10, तो 10 इस डब्बे में, जो अब एक नया डब्बा बनाते हैं।
यहाँ पर ए, यहाँ पर बी, ये 200, ये 204। डी रेफरेंस किया 10, क्यू क्या है मेरा, क्यू ये है 204, 204 में असाइन हो जाए, पी को डी रेफरेंस किया 10, तो यहाँ पर 10 आ गया। इतना समझ में आ रहा है। इसके बाद क्या करना है, जो हम लोग का पी है, मतलब कि अब मेरा क्या है 200 पे कुछ करना है, तो स्टार पी ये लिखने से हम लोग का ये डब्बा एक्सेस हो गया, ये डब्बा। इसमें क्या वैल्यू करेंगे हम लोग, यहाँ पे करेंगे टाइम। ये लाइन क्या हुआ, मतलब ये डे रेफरेंस किया पी, तो ये डब्बा मिल गया। अब मेरा जो टाइम में क्या स्टोर था, मेरा टाइम में 20 स्टोर था, इसलिए यहाँ पे क्या हो गया 20 स्टोर हो गया। इस तरह ये स्वैप करता है दो नंबर को। आपको ये तीन लाइन लिखना पड़ेगा। और मान लीजिए कुछ रिटर्न नहीं कर रहा है तो यहाँ पर हम लोग को लगाना पड़ेगा वॉइड। ये हो गया हम लोग का स्वैपिंग का कॉन्सेप्ट। अब हम लोग क्या करेंगे, इस चीज़ को कोड एडिटर में देखेंगे किस तरह हम लोग c language से कोड करेंगे और रिजल्ट देखेंगे, तब विश्वास करेंगे हाँ स्वाइप हो रहा है। देखिए मेरे पास एक c language है, बेसिक सा कोड है। इसमें आएंगे यहाँ पे हम लोग दो वेरिएबल लेंगे, ये हो गया int a equal to ten और ये हम लोग लेंगे int b equal to twenty. अब इस जो दोनों नंबर है इसको हम अभी प्रिंट करते हैं। ये कोड लिखा गया, इसको हम लोग रन करेंगे तो मेरा ए टेन है, बी ट्वेंटी है। अब क्या करेंगे हम लोग, यहाँ पे आएंगे स्वाइप फंक्शन को लिखेंगे हम लोग। तो ये रिटर्न क्या कर रहा था, वॉइड, कुछ रिटर्न तो कर नहीं था इंट, तो हम लोग यहाँ लिखेंगे वॉइड स्वैप, एक नेम है, और यहाँ पर हम लोग दो वेरिएबल लेंगे, int star p comma int star q. इतना तक समझ में आ रहा है। इसके अंदर आएंगे हम लोग इंट टाइम वेरिएबल लेंगे। अब टाइम में क्या करेंगे, डे रेफरेंस करेंगे क्यू को, क्यू का वैल्यू स्टोर हो जाएगा टाइम में, और जो क्यू है उसमें असाइन कर देंगे हम लोग स्टार पी को, और स्टार पी में कर देंगे हम लोग टाइम को। इतना तक आ रहा है। ये हम लोग कोड लिखा गया। अभी मेरा क्या रिटर्न कर रहा था हम लोग का जो अभी ये है क्या है कि कोड है, अभी मेरा ये रिटर्न कर रहा था। एक बार फिर से इसको रन करते हैं, कोड में एरर तो नहीं है, कोड में एरर नहीं है तो देख लेते हैं। तो मेरा अभी प्रिंट कर रहा है टेन ट्वेंटी। अब क्या करेंगे हम लोग यहाँ पर आएंगे और स्वाइप को कॉल करेंगे, स्वाइप, और यहाँ पर एड्रेस देंगे ए और बी का, तो M percent A comma M percent B, इतना हो गया, ये फंक्शन कॉल हो गया। अब इसके बाद हम लोग इस लाइन को फिर से प्रिंट करेंगे और यहाँ पे प्रिंटफ लगाएंगे देखने के लिए कि रिजल्ट किस तरह आ रहा है। Before swap back slash N, just इसको कॉपी करेंगे हम लोग यहाँ पे आफ्टर स्वैप, ठीक, ये हम लोग कोड है, इसको हम लोग रन करेंगे। अब देखिए इसको हम लोग रन करते हैं तो देखिए बिफोर स्वैप मेरा टेन इस ए में टेन था, बी में ट्वेंटी था, आफ्टर स्वैप ए में मेरा ट्वेंटी है और बी में टेन है। तो इस तरह जो स्वैप का कॉन्सेप्ट है काम करता है। आपको ये स्वैप का जो फंक्शन है आप लोग इसको देख लीजिएगा। और ये जो कोड है अपने Github अकाउंट पर डाल दे रहे हैं, आप लोग उस कोड को देखिएगा, ना समझ में आए तो कॉपी पेस्टिंग करिएगा, थोड़ा समझिएगा और खुद से समझने की कोशिश करिएगा और खुद से ये कोड को वापस लिखने की कोशिश करिएगा। ये कोड Github पे चला जाएगा, लिंक जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में रहेगा। अगर वीडियो आपको अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में।